Hello viewers, welcome to my channel Angel Gable Tarrots and this video for Shana's Kill बहुत सारे फैंस जानना चाहते हैं कि Shana's Kill का November का मन्त कैसा जाएगा Let's see, उनका November का मन्त कैसा है और किस तरीके का है, क्या-क्या मूवीज है एक बार ये भी मैं question ज़रूर put up करूँगी कि उनकी movies के लिए इस साल के लिए क्या messages आ रहे है Let's see, लेकिन मैं सबसे पहले अपने divine energies से request करूँगे कि ये November का मन्त कैसा जाएगा उनका मेरे आसपास चुकरिफ divine energies हैं, positive energies हैं, प्रीज मुझे बताएं कि शैनास किल का November का मन्त किस तरह का जाएगा और क्या-क्या messages हैं क्योंकि ये card पहले गिरा था तो मैं इसको consider करूँगी शैनास किल के लिए message आ रहा है कि progress तो है, no doubt ये progress तो क्यार करेंगी लेकिन थोड़ा से mind में confusion भी दिख रहा है, इनके mind में बहुत सारी चीज़ें जैसे होता है समझ नहीं पा रही है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, confusion बहुत ज़्यादा चल रहे है, planning strategies बना रहे हैं और बहुत ज़्यादा emotional है और एक तरीके से इसमें देख रहा है emotional money से related, financial conditions से related इनका दिख रहा है कि ये बहुत ज़्यादा emotional है कि मेरा income के स्त्रोत और कहां से मतलब हो सकता है मतलब और आप इस मजले कि इसमाली जे कि व्यक्ति ये केवल देख रहा है कि from the where the money will come मतलब कहां से मुझे पैसा मिल जाए कहां से मरा income के स्त्रोत अच्छा हो जाए लेकिन पीछ उनका पैसा है काफी खर्चा हो रहा है savings शैद वो नहीं कर पारीं देख नहीं पारीं कि वो कितना ज़्यादा खर्च हो जा रहा है इसमें ये भी message है let's see the other messages for this November month और क्या messages है इसमें लोग उनके बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा गॉसिपिंग कर रहे हैं उनके love affairs के बारे में उनके शायद किसी pair को लेकर कि किसी male person को लेकर के काफी कॉसिपिंग हो रही है कि ये इनके साथ हैं या ऐसा तो नहीं दोने के बीश हैं प्रेम संबंध है ये gossiping बहुत ज़्यादा हो रही है और ये ऐसे लोग हैं जो कि इनके सामने आ करके बड़े अच्छे दिखते हैं हां ठीक हम बहुत आपके fan हैं ये हैं वो हैं लेकिन पीट पीछे वो ही लोग कुछ है एक group of people है जो कि बहुत ज़्यादा gossiping करने वाला है इनके शैना स्किल के बारे में और ये फैला भी रहा है एक होता है ना कि गलत धाना फैला देना कि हो कुछ रहा है भले ही वो lovers नहीं है लेकिन gossiping करना मतलब एक होता है ना कि वेक्टिया करें गूमने चला गया कहीं कुछ किसी के साथ चला गया या थोड़ा सा time spent कर लिया बस उसमें gossiping करने व लोग हैं और इनके ओपर यहां पर एज यूजल एंजल्स की बहुत अच्छी ब्लैसिंग्स दिख रही है एंजल्स इनको बचा ले जाएंगे इसमें कोई डाउट नहीं है यह एंजल कोई भी हो सकता है हो सकता है कि सिर्धा शुकला के फॉर्म में हो क्योंकि कई बार यह बहुत बार आता है दो तीन बार जब भी मैं यह परडिक्शन करती हूं तो यह दो कार्ड एंजल्स से जरूर आते हैं कि इनको पर एंजल्स की ब्लैसिंग्स हैं और इस इशुरी कृपा जिसको हम कहते हैं बहुत कूल माइंड़िद यह रहेंगी क्योंकि एंजल्स की ब्ल और यह नहीं कि बहुत जादा फास्टेट हो रहे हैं यह वह सो कुछ नहीं बहुत कूल मांड़ेड और इसमें मुवी को देख लेती हूं कि इसमें मुवी से लेटर क्या इनके मैसेज़ेज आ रहे हैं मेरे असपास जोकर भी डिवाइन अजीस हैं पॉस्चेफ नेजीस मुझे बताएं कि शेना स्किल के इस साल मुवी को लेके क्या मैसेज़ेज हैं जो भी मुवी या प्रोजेक्ट कुछ भी हो करियर से लेटर में एक बार देखना चाहूंगी इसमें क्या मैसेज़ेज आ रहे से कंसर्ड करने के कोशिश कर रही हैं कि उनसे जह है थोड़ा सा बातचीर अच्छे से हो जाए जो भी सीनियर है कोई मैनेजर डारेक्ट है जो भी होंगे बाकी प्रोस्पेरिटी तो इनके दिख रहे हैं लेकर थोड़ा से टेंशन दिख रहा है कभी कभी बीपी हाई यह जाता है इनका अपने करियर को ले करके राकि मुवी में इनका दिख रहा है कि कोई तीसरा जैना बराबर से नजर होए है कि नके야 प्रसोनल लाइफ इनको चाहिए, शयनास को चाहिए कि अपने आपको प्रोटेक्ट करके चलें, बहुत ज़ादा चीज़ें एक्सप्लोर ना करें, बताएं नहीं, अलग ये दिख रहा है कि ये बताएंगी नहीं, अपने आपको एक्सप्लोर ये नहीं करेंगी, ये खुद भी जानती हैं इस करियर में थोड़ा टेंशन भी दिख रहा है, मूवी को लेकर के टेंशन है, मूवी या अलब्म जो भी कर रहे हैं, इस में और देख लेती हूं का क्या मैसेज़ेंस हैं डिसमबर तक, प्लीज मुझे बताएं कि इस इयर, तिल दिस डिसमबर, क्या मैसेज़ेंस हैं कि, बहुत जाते लोग ना इंसर्ल करने कुश्च करेंगे मतलब इनकी मुवी हिट ना हो किस तरह किसे अरचने पैदा कर दो यह यही फेस करेंगी करियर में बहुत इसमें मैं से जा रहा है फिर यह अगर किसी से हैपी मोमेंट्स इनके लाइफ में आएंगे जो यह जा रही है नहीं मालूम क्या चाह रही है लेकिन कुछ हभी मोमेंट्स हैं अपनी परसनल और करियर दोनों को यहाँ पर देनोट कर रहा है कि यह बहुत जादा खुश होंगी बाद में कि हां मुझे जितना चाहिए था उत बहुत ही स्मूथली और बहुत ही प्रेम पूरवा सब को सॉल्व कर देंगी अराम से चाहिए जितना भी स्ट्रगल कोई जना इनके करवाले चाहिए इनकी इनकी इंसर्ट कर दे गॉसिपिंग कर दे और इसमें इनको पशना चाहिए कि अगेन यह मैजिक का कार्ड आया है तो उनको अपनी शादिश दख जिन्दगी मैरिश लाइफ से इनका परस्नल बहुत मैसिज़े जा रहे हैं शेनास के करियर में तुम ने बताया कि इस तरह से रहेगा स्ट्रगल है परस्नल लाइफ को लेकर के लोग बहुत कोई जना है जो चलाकी खेल सकता है अपनी तो यह जानते हैं कि उनकी शादी तो नहीं हुई है तो जाहिर से बाते कोई जना कोई उनको प्रपोस करने की ऐस तरह कोशेश तो करेगा ही करेगा से मैसेज इसमें दिख भी रहा है कि गॉसिपिंग का शिकार हो रही है बहुत जादा यह सब है और इनको किसी मैजिकल ची तो यह चीज से इनको पचना चाहिए हाला कि यह प्रोटेक्शन का कार्ड आया था है यह पर प्रोटेक्ट तो यह जरूर करेंगी अपने आपको नो डाउट तो इसमें जहां तक मैं जो इसमेसेज आ रहा है एंड में जो मैंने देखा जो इसमें दिखता है कि मूवी से थ लेकिन उसके बाद ही हम ऐसे जा रहा है कि कोई जना इनको हो सकता है कि यह बहुत इच्छुक हों कि हां मेरी शादिश्टर जिंदगी में कुछ प्रोग्रेस हो मतलब एक होता है ना कि हैपी निउस मिल गई हाँ ठीक है हमें मूवी इतनी स्थर तक हमें हिट होनी थी हो लेकिन उसी के बाद ही कोई जना इसे चलाकी खिलें कोशिश करेगा उस से साफधान रहें तो I think the message is very clear till that November and I'm related to the movies I have seen only this predictions only I have taken मैंने के बल इसना लिया था कोशन तो I think the message for the fans उनको पहुचिया होगा तो I will end the session here only thank you so much thank you so much